अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक अगेन। मैं मोहम्मद वकास, आपका chemistry टीचर, और ये आपका चैनल MWS chemistry. Bonding, chemicalbonding पे हमारा ये लेक्चर नंबर 12 है और ये अभी भी MOT ही पर है, यानी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी पर। और इस लेक्चर में मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में भी बताया था, लेक्चर नंबर 11 में, कि हम बात करेंगे लेक्चर नंबर 12, यानी इसमें NO, CO और HF molecules की formation on the basis of MOT। अब देखो, ये दोनों दो एटम, ये मॉलिक्यूल दो एटम्स पर मुश्तमिल है, तो ये डायटोमिक है, ये भी डायटोमिक, ये भी डायटोमिक, लेकिन ये hetronuclear है, यानी इसमें दोनों एटम डिफरेंट तरह के हैं। अभी तक जितनी भी हमने MOT पढ़ी है उसमें दोनों जो एटम्स होते थे diatomic molecule के वो होमोन्यूक्लियर थे, यानी H2 देख लो, He2 देख लो, है ना, Li2, Be2, B2, C2, N2, O2, F2, वो सारे होमोन्यूक्लियर diatomic molecules थे। Now we are discussing about formation of NO, CO and HF molecule, nitric oxide या nitrogen monoxide, carbon monoxide and HF hydrogen fluoride, इन तीन मॉलिक्यूल। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे NO की फॉर्मेशन से। तो देखते हैं, तो सबसे पहले अब हम यहाँ पे देखेंगे NO की फॉर्मेशन। तो यहाँ NO formation की बात होगी, यानी नाइट्रिक ऑक्साइड या nitrogen monoxide. इसमें हमें अब दो elements की जो है वो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पहले पता होनी चाहिए। सबसे पहले तो देखो नाइट्रोजन एटम, इसकी कॉन्फ़िगरेशन है वन एस टू, ये आपको आती भी है, टू एस टू मैं जल्दी जल्दी लिख देता हूँ, two P X one, two P Y one and two P Z B one. Oxygen के लिखूँ तो one S two, two P X two, two P Y one and two P Z one, ठीक है। So that's it about oxygen, nitrogen and oxygen's electronic configuration. अब ना हमने MO structure बनानी है तो दो तरह के हमें एटम्स यहाँ पे रिक्वायर्ड होंगे बनाने के लिए, दो एटम्स के एटॉमिक ऑर्बिटल्स, एक नाइट्रोजन और एक ऑक्सीजन। तो नाइट्रोजन को मैं यहाँ पे इस साइड पे लिख लेता हूँ, इस साइड पे मैं नाइट्रोजन को बनाऊंगा ऊपर की तरफ और यहाँ पे मैं बनाऊंगा ऑक्सीजन के एटॉमिक ऊपर की तरफ। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे नाइट्रोजन का जो मैं एटॉमिक ऑर्बिटल है वन एस और ऑक्सीजन का वन एस, इनको मैं कंसीडर नहीं करूँगा। क्यों? क्योंकि ये वैलेंस शेल में नहीं आते, इनर शेल में है, तो इनको छोड़ के टू एस से शुरू करते हैं। तो जो नाइट्रोजन का टू एस है ना और जो ऑक्सीजन का टू एस है, इनका स्लाइट सा एनर्जी का डिफरेंस होगा। जो ऑक्सीजन का टू एस ऑर्बिटल है वो थोड़ा सा लोअर एनर्जी में होगा और जो हमारे पास नाइट्रोजन का टू एस ऑर्बिटल है वो स्लाइट सा हायर एनर्जी में होगा। तो यानी अगर हम बनाएं तो हमारे पास ये नाइट्रोजन का टू एस है और इसे थोड़ा सा कम एनर्जी पे यहाँ पे बना लें, ये ऑक्सीजन का टू एस है। तो ये आपस में करेंगे ओवरलैप, ओवरलैपिंग से इनसे बनेगा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। ये थोड़ा सा ज़्यादा ही ऊपर चला गया, चलो इसको मैं थोड़ा सा ये बॉन्डिंग, ये अब ठीक है। यहाँ पे बना बॉन्डिंग, ये वाला ये बॉन्डिंग है और ये इसका एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। अब देखो ये हमारे पास बेसिकली दोनों ही टू एस हैं, ये भी टू एस था और ये नाइट्रोजन का भी टू एस था। अब ये बना हमारे पास सिग्मा टू एस और ये बना सिग्मा स्टार टू एस। अब आती है इलेक्ट्रॉन की बारी, तो दोनों में देखो इसके और इसके दोनों के टू एस में दो दो इलेक्ट्रॉन है। तो पहले मैं इसके लिख लेता हूँ, इसके दो इलेक्ट्रॉन थे, इसके भी दो इलेक्ट्रॉन थे। अब ये आपस में ओवरलैप करके बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना रहे हैं। टोटल इलेक्ट्रॉन चार हैं, तो दो यहाँ पे चले जाएंगे और दो इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे यहाँ पे। तो यूं ये हमारे पास इसका टू एस ऑक्सीजन का भी और टू एस नाइट्रोजन का भी यहाँ पे कवर होता है। अब आते हैं अगले एटॉमिक ऑर्बिटल्स पे, यानी two P x, two P Y, two P Z, ये तीनों डी जनरेट हैं आपस में, ये तो आपको पता है बात। इसी तरह ये भी तीनों डी जनरेट हैं। अब अगेन नाइट्रोजन के एटॉमिक ऑर्बिटल को थोड़ा सा आप ऊपर बनाओगे तो बनाते हैं यहाँ पे देखें एज कंपेयर टू ऑक्सीजन, तो एक, दो और ये तीन एटॉमिक ऑर्बिटल किसके बन गए? यस, ये बन गए नाइट्रोजन के। अब तीनों ही ऑक्सीजन के थोड़ा सा, थोड़ा सा स्लाइड सा डिफरेंस डाल लें, एक, दो और ये तीन। अब ये भी ओवरलैप करेंगे। अच्छा यहाँ पे एक बात याद रखनी है, ये जो एनओ का मॉलिक्यूल है ना, ये ऐसे ही बनेगा जैसे हम नॉर्मली ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल बनाते हैं या फ्लोरीन का बनाते हैं, यानी जो इसमें सिग्मा टू पी एक्स होगा वो लोअर एनर्जी में होगा। पहले मैं इनके नाम लिख लेता हूं। देखो ये हमारे पास है टू पी एक्स, ये टू पी वाई और ये टू पी जी है। ये किसके हैं? यस, ये नाइट्रोजन के ब्लू वाले। ये हमारे पास है two p x, two p y और टू पी जी, ये किसके हैं? Yes, these are for oxygen. तो अब इसके टू पी एक्स में दो इलेक्ट्रॉन है, यहां पे एक है और यहां पे भी एक है, लेकिन यहां पे ऐसा नहीं है, यहां पे सब में एक एक इलेक्ट्रॉन है, एक, एक और ये एक। अब ये आपस में ओवरलैप करके बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाएंगे। ये इसका, आ, बल्कि सॉरी, इसका मैंने बोला अभी, आ, जो स्ट्रक्चर बनेगा वो ऑक्सीजन और फ्लोरीन के जैसा होगा। तो पहले नीचे सिग्मा आ जाएगा, sigma two p x, sigma two p x ये वाला, फिर उससे ऊपर दो पाई होंगे, पाई टू पी वाई और पाई टू पी जी। ठीक है स्टूडेंट्स, मैं लिख देता हूँ, नाम लिख देता हूँ साथ। देखो <clears throat> ये हमारे पास बना ये वाला सिग्मा टू पी एक्स, ऊपर वाले दो होंगे pi two P Y pi two P Z. ठीक, अब इनकी एंटी बॉन्डिंग भी बना लेते हैं, ये एंटी बॉन्डिंग चलेगी ऊपर, तो ये एक sigma star two P X, ये वाला sigma star two P X, और ये दूसरा, ये दो बनेंगे anti bonding, pi two P Y और पाई टू पी जी। ठीक है, मैं लिख देता हूँ। ये हमारे पास हो गया sigma star two P X, ये क्या हो गया पाई स्टार टू पी वाई, और ये हो गया पाई स्टार टू पी जी, ये दो। आ, मुझे उम्मीद है कि ये सारा आपको क्लियर होगा। ठीक है जी, इसमें हम वो गोल सर्कल भी लगा सकते हैं या सिंपली ऐसे भी शो कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं मॉलिक्यूल सर्कल लगा के बना दूंगा ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। तो देखो अब ना यहाँ पे टोटल इलेक्ट्रॉन गिनो, एक दो तीन चार पाँच छः सात, टोटल सात हैं। तो यहाँ पे छः तो इधर आ जाएंगे, देखो दो चार छः, एक जो इलेक्ट्रॉन बचा वो यहाँ चला जाएगा, यहाँ पे pi star two P Y में। तो एक बात तो बहुत क्लियर हो रही है यहाँ पे कि ये जो हमारा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम, इसमें जो एनओ मॉलिक्यूल है ये पैरामैग्नेटिक है। क्लियर कट बात। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं एंटी बॉन्डिंग में या बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में जहां पे भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ जाए हम उसको क्या बोलते हैं, पैरामैग्नेटिक। तो ये मॉलिक्यूल हमारा क्या है, पैरामैग्नेटिक, यानी एनओ मॉलिक्यूल क्या होता है, पैरामैग्नेटिक होता है, स्लाइटली अट्रैक्ट होता है towards the magnetic field. Okay, ये तो क्लियर हो गया। अब देखो वैसे ना हम इसको क्या कहते हैं, देखो नाइट्रोजन हमारे पास दो चार सात, यानी ये सात इलेक्ट्रॉन है और इसके पास आठ इलेक्ट्रॉन है, तो हम इसको सेवन प्लस एट इलेक्ट्रॉन, तो सात और आठ कितने होते हैं, आठ आठ सोलह, उसमें से एक कम कर दो तो पंद्रह इलेक्ट्रॉन यहाँ पे टोटल है। तो वो यहाँ पे भी हम गिन सकते हैं। वन एस तो दोनों का बनाया नहीं है, तो दोनों का वन एस अगर हम बनाते तो चार इलेक्ट्रॉन होते वहाँ पे। ठीक है जी, चार वो मैं इलेक्ट्रॉन अब गिन रहा हूँ, ठीक है, चार, उसके बाद छः कितने हो गए, आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह और ये पंद्रह। ठीक है, ये मैं एटॉमिक ऑर्बिटल्स के गिने, इसी तरह मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में भी वो टोटल पंद्रह ही होंगे। अब, अब हम इसका निकालेंगे बॉन्ड ऑर्डर। बॉन्ड ऑर्डर, अब बॉन्ड ऑर्डर निकालने के लिए हम number of electron in bonding molecular orbital देखेंगे कि ये तो देखने की मेरे ख्याल में जरूरत नहीं है, क्योंकि जिसके जितने इसके बॉन्डिंग में उतने इसके एंटी बॉन्डिंग में तो कैंसिल हो गया। यहाँ पे देखें दो चार छः, तो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में छः इलेक्ट्रॉन है, एंटी बॉन्डिंग में एक है, तो तकसीम दो, अगर थोड़ी बहुत मैथ हमें आती है तो पाँच आंसर आएगा। पाँच को दो पे डिवाइड करेंगे अढ़ाई, two point five, two and half, यूं या ऐसे लिख लें। <laughs> कैसा लगा फिर? बॉन्ड ऑर्डर इसका अढ़ाई है, यानी टू एंड हाफ। मज़े का है ना। इसका मतलब जो नाइट्रोजन NO का मॉलिक्यूल है ये वाला, इसके दरमियान दो एटम्स का यानी ऑक्सीजन का और नाइट्रोजन का डबल बॉन्ड है और फिर एक हाफ बॉन्ड है, यानी ये इन रेजोनेंस है, यूं समझ लें। ठीक है जी। तो ये हमारे पास NO के मॉलिक्यूल का बॉन्ड ऑर्डर है। अगर हम यहाँ पे बॉन्ड एनर्जी इसकी निकालें, इंटरेस्टिंग चीज़ थी ये बॉन्ड एनर्जी। मैं इसी के कैटायन पे भी आता हूँ अभी, लेकिन पहले हम बॉन्ड एनर्जी ऑर्डर एक दफ़ा लिख लें। तो अगर हम नीचे से शुरू करते तो पहले सिग्मा वन एस आता, तो लिख लेते हैं सिग्मा वन एस, फिर आता सिग्मा स्टार वन एस, ये वैसे ही है बिल्कुल जैसे हम ऑक्सीजन और फ्लोरीन बनाते हैं। फिर आगे सिग्मा टू एस, फिर सिग्मा स्टार टू एस, फिर पाई टू पी, बल्कि sorry sigma two P X, फिर होता pi two P Y is equal to pi two P Z, then होता pi star two P X is equal to, sorry ये वाई होता, ये फिर यहाँ पे पाई जो है वाई और जी वाले हैं, pi star two P Y, pi star two P Z, और सबसे लास्ट पे होता है sigma star two P X. तो जैसे यहाँ पे भी हम बॉन्ड ऑर्डर देख रहे हैं, बाकी तो इलेक्ट्रॉन लिखने, इसमें दो हैं, इसमें भी दो, दो, टू, यहाँ पे भी टू, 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 आ, जो एंटी बॉन्डिंग है उसमें सिर्फ एक है यहाँ पे ये वाला, ये बाकी खाली पड़े हैं। ठीक है जी। तो ये इसकी आ गई bond energy. I really hope कि ये आपको बिल्कुल क्लियर होगा, मुश्किल नहीं है अगर आपको बाकी सारी चीज़ें पता है तो ये भी बहुत सिंपल। अगर यहाँ पे हम इसके NO प्लस की बात करें, यहाँ NO plus, NO plus mean कि एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल जाएगा, वो इलेक्ट्रॉन, ये मैं NO प्लस बना रहा हूँ, ये इलेक्ट्रॉन सपोज करो यहाँ पे नहीं है, तो बताओ अब ये क्या होगा? यस, अब ये होगा क्या? डायामैग्नेटिक। और इसका बॉन्ड ऑर्डर भी कितना आएगा? हाँ शाबाश, देखें बॉन्डिंग में कितने हो गए? छः इलेक्ट्रॉन, एंटी बॉन्डिंग में कोई भी नहीं, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर भी फिर कितना आएगा? तीन, तीन होगा इसका बॉन्ड ऑर्डर। NO का, NO प्लस का बॉन्ड ऑर्डर तीन है, डायामैग्नेटिक है, जबकि जो इसका मॉलिक्यूल है NO न्यूट्रल फॉर्म में वो पैरामैग्नेटिक है और इसका बॉन्ड ऑर्डर भी कितना है? टू पॉइंट फाइव है। तो ये था जी हमारा स्ट्रक्चर ऑफ या NO formation on the basis of MOT। अ, मैं अब पता ना नेक्स्ट में CO को एक्सप्लेन करने लगूँ तो सर्कल लगाने के बजाय हम इसी को थोड़ा बहुत चेंज कर लेते हैं, टाइम भी बच जाएगा, उम्मीद है आपको फिर समझ भी आ जाएगी। फ़र्क सिर्फ ये होगा यहाँ पे थोड़ा सा, ठीक है। अब हम बनाने लगे CO, तो मैं इसी को चेंज करता हूँ। देखें यहाँ पे सिर्फ मैंने NO की बजाय क्या लिखना है, CO। इससे आपका भी टाइम बचेगा, आपको ज़्यादा बोरिंग भी लेक्चर फील नहीं होगा, थोड़े टाइम में हम ज़्यादा काम कर लेंगे। वही हम थोड़ा सा HF को ज़्यादा एक्सप्लेन करेंगे। अब CO formation, इसमें देखें एक तो ये चीज़ होगी कि यहाँ पे नाइट्रोजन की जगह कार्बन होगा एटम, ठीक है, जो जो चेंजेस हो रहे हैं वो आप देखते जाइएगा। कार्बन होगा, अब कार्बन के टोटल इलेक्ट्रॉन छः होंगे तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन और कम हो जाएगा, यानी ये ज़ीरो। तो टोटल इलेक्ट्रॉन यहाँ पे कितने होंगे इसके? छः, छः और ये आठ, ऑक्सीजन तो वैसे ही है ना CO में, तो आठ, तो ये टोटल इलेक्ट्रॉन छः और आठ कितने हो जाएंगे? फोर्टीन। तो इसका मतलब ये फोर्टीन इलेक्ट्रॉन इस पूरे मॉलिक्यूल के अंदर होंगे। अब आगे आते हैं बॉन्ड ऑर्डर, बॉन्ड एनर्जी, वो तो बाद में डिस्कस करते हैं। अब ये मैं एक चीज़ इरेज कर दूं यहाँ पे ताकि कंफ्यूज ना करें हमें। तो टू एस की वजह से, सॉरी वन एस की वजह से यहाँ पे भी बॉन्ड फॉर्मेशन नहीं होगी दोनों के दरमियान, क्योंकि ये बनाने की ज़रूरत भी नहीं है, वैलेंस शेल में नहीं आ रहे, अगर बना भी लें तो इनका बॉन्ड ऑर्डर भी ज़ीरो आ ही जाना है, ठीक है जी। तो लिहाजा हम ये बनाएंगे नहीं क्योंकि ये वैलेंस शेल में नहीं, इनर शेल के इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो हम अगेन कहाँ से स्टार्ट करेंगे, यहाँ सिर्फ नाइट्रोजन की जगह क्या आ जाएगा, यस कार्बन एटम, बाकी यहाँ पे ऑक्सीजन ऐसा ही रहेगा। एनर्जी का डिफरेंस बिल्कुल ऐसे ही है, यानी ऑक्सीजन लो एनर्जी पे और इसका टू एस स्लाइट सा हायर एनर्जी में होगा, तो ये चीज़ तो एज सच ही बनेगी, यहाँ तक सेम रहेगा, फ़र्क यहाँ पे आएगा, ये चीज़ का फ़र्क होगा। यानी जैसे हम वो नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल बनाते थे, है ना, कि उसमें जो पाई हमारे पाई सिग्मा जो हमारे पास, सॉरी कह रहा हूँ, पाई टू पी वाई और पाई टू पी जी, ये वाले दो, पाई टू पी वाई और पाई टू पी जी, ये लोअर एनर्जी में आ जाते होते हैं, ठीक है, क्योंकि प्योर एस या पी करेक्टर नहीं रहता, बिल्कुल सेम यहाँ पे भी ऐसे ही है। तो इसके जो ये वाले मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है ना, पाई टू पी वाई और पाई टू पी जी, ये मैं किसकी बात कर रहा हूँ, CO की, ये लोअर एनर्जी में होंगे, जबकि इसका जो सिग्मा टू पी एक्स है ये हायर एनर्जी में चला जाएगा। अब रहा मसला इलेक्ट्रॉन का, कार्बन में एक इलेक्ट्रॉन ये नहीं होगा, ये वाला, ऑक्सीजन तो एस एच वैसे ही है, ठीक है जी। टू पी एक्स वाला निकाल दें या टू पी जी वाला, चलो मैं ये जी वाला यहाँ से माइनस कर देता हूँ, ठीक, ये तो ये मैंने फिर वही लिख दिया, एक मिनट इसको दोबारा से लिखता हूँ। देखिए यहाँ पे इसे बेहतर तो सर आप दोबारा से बना देते, हमें समझ भी आ जाता, तो वैसे ही है सारा कुछ, एक थोड़ा सा चेंज यहाँ पे ही आना है, बाकी तो सारा कुछ वैसे ही चल रहा है। इलेक्ट्रॉन एक कम करना है तो एक इलेक्ट्रॉन कम कर देते हैं इसमें, तो ये यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। अब ये ओवरलैप करेंगे, टोटल गिन लें इलेक्ट्रॉन, ये तो हो चुका है, ये वाला हिस्सा तो हम कर चुके हैं, पीछे ये वाला हिस्सा रह गया, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, तो ये छः के छः यहाँ पे ही फिल हो जाएंगे, यहाँ पे तो इसका एंटी बॉन्डिंग यहाँ पे कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। तो सिंपली इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा? यस, इसका बॉन्ड ऑर्डर टू एंड हाफ नहीं आएगा, बल्कि एग्जैक्टली कितना आ जाएगा? तीन। तो इसका मतलब जो हमारा सी ओ मॉलिक्यूल होता है ये वाला, इसका बॉन्ड ऑर्डर थ्री होता है। क्लियर? इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना है? तीन। हमने देख लिया क्योंकि बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में दो चार छः और एंटी बॉन्डिंग में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं। अब एक और बात, ये डायामैग्नेटिक होगा, यस, क्योंकि इसके किसी भी बॉन्डिंग एंटी बॉन्डिंग में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मौजूद नहीं है। यानी सी ओ मॉलिक्यूल क्या है? Diamagnetic with bond order three. Carbon monoxide diamagnetic होता है विद बॉन्ड ऑर्डर थ्री। तो ये हमने सिंपली देख लिया। अब बॉन्ड एनर्जी की बात अगर हम करें तो यहाँ पे सारा कुछ ऐसा ही रहेगा, यहाँ पे थोड़ा सा फर्क आ जाएगा कि जो पाई वाले इलेक्ट्रॉन्स हैं वो हम पहले लिखेंगे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स को, यानी pi two p y is equal to pi two p z. इसके बाद आ जाएगा सिग्मा टू पी एक्स, क्योंकि सिग्मा टू पी एक्स ज़्यादा एनर्जी, यही तो फर्क आया ना। यानी ये वाला जो मॉलिक्यूल है C O molecule, that is very very relevant to that of N two molecule. तो ये बिल्कुल यहाँ पे, uh, पाई वाले मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल नीचे होते हैं और सिग्मा वाले ऊपर। ये मैंने लेक्चर नंबर टेन में बड़ी डिटेल में चीज़ें एक्सप्लेन की हुई हैं कि क्यों ऐसा होता है। अच्छा, अब इसके बाद आ गया pi star two p y is equal to pi star two p z, यानी इससे हायर एनर्जी पे ये दो एटॉमिक ऑर्बिटल, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हैं ये वाले। फिर सबसे हाईएस्ट एनर्जी पे सिग्मा स्टार टू पी एक्स है, बाकी सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स हैं, इनमें दो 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 और ये एम्प्टी पड़े हैं सारे। तो बॉन्ड ऑर्डर ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ तीन है, डायमैग्नेटिक है। अगर यहाँ पे हम सी ओ प्लस की बात करेंगे, लेट्स सपोज ये वाला मॉलिक्यूल, तो क्या होगा, ये आपने कमेंट में मुझे ज़रूर बताना है कि जो सी ओ प्लस का मॉलिक्यूल है इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना होगा एंड देन ये पैरामैग्नेटिक होगा या डायमैग्नेटिक होगा, ये मैं आप पे छोड़ रहा हूँ, ठीक है। बहुत ईजी है, आपको पता चल गया होगा क्या करना है। यहाँ पे आपने क्या करना है, इलेक्ट्रॉन दाखिल करना है या निकालना है, तो सी ओ प्लस बन जाएगा। तो ये मैं आप पे छोड़ रहा हूँ, कमेंट करके ज़रूर बताना है आपने। अगर ये आप लेक्चर पूरा सुन रहे हैं तो देन आपको पता चल जाएगा ये मैंने क्वेश्चन किया, तो मुझे भी पता चल जाएगा कि आपने लेक्चर को, अ, जो है वो तवज्जो के साथ देखा है एंड देन आपको ये समझ भी आया और आपने आंसर भी ठीक किया। अब हमारा लास्ट मॉलिक्यूल है एच एफ, ये टोटली डिफरेंट होगा, तो मैं इसको इरेज करूंगा पहले, फिर हम यहाँ पे एच एफ मॉलिक्यूल को बनाते हैं। तो आइए हम एच एफ मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन को देखते हैं। जी स्टूडेंट्स, अब हम देखेंगे एच एफ फॉर्मेशन, ठीक है। एच एफ फॉर्मेशन हो, एच सी एल हो, ऑलमोस्ट मिलते जुलते हैं। क्लोरीन की कॉन्फ़िगरेशन और फ्लोरीन की कॉन्फ़िगरेशन जो वैलेंस शेल में वो तकरीबन एक जैसी है, दोनों सेवन्थ ग्रुप के मेंबर हैं। तो एच एफ में यहाँ पे बनाने लगा हूँ क्योंकि ये ज़्यादा फेमिलियर है, आम ये पूछा जाता है एग्जाम में। तो HF hetronuclear diatomic molecule में थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है, तो इस पर हम देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले तो कॉन्फ़िगरेशन पे बात कर लेते हैं। हमारे पास हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन होता है, तो वन एस वन इसकी कॉन्फ़िगरेशन है। ये तो बहुत सिंपल है। फ्लोरीन लिखते हैं एटॉमिक नंबर नाइन के साथ, one s two, two s two, two p x two, two p y two and two p z one. ठीक है, अब, अब यहाँ पे देखें, क्या ये one s two atomic orbital ये हिस्सा लेगा यहाँ पे बॉन्डिंग में? तो इसका आंसर तो है नहीं, क्योंकि ये वैलेंस शेल में आता ही नहीं। ठीक है जी, ये तो हमने कर दिया क्रॉस, इसने तो हिस्सा लेना ही लेना है, तो ये तो है ही वन, एक ही। पीछे बचे हमारे पास ये देखो, ये तीन, ये तो ऑलरेडी पेयर्ड है। ठीक है, ये जाहिर बात है, फिर ये बॉन्ड तो नहीं बनाएंगे क्योंकि हाइड्रोजन तो एक ही एटम है यहाँ पे जिसने बॉन्ड बनाना है, तो ये बॉन्ड तो पीछे बचा टू पी जी, इसकी सिमेट्री भी इसके साथ मैच करेगी। अब एस एस के साथ बॉन्ड क्यों नहीं बनाएगा, ये भी एक क्वेश्चन मार्क है। पहले तो हम यहाँ पे इस तरह मैं हाइड्रोजन बनाऊंगा और यहाँ पे मैं बनाऊंगा फ्लोरीन को, और यहाँ पे जो सेंटर में मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल होंगे वो HF के होंगे ऑब्वियसली। तो अब देखो हाइड्रोजन का तो है हमारे पास कौन सा एटॉमिक ऑर्बिटल, यस वो है हमारे पास वन एस, तो ये मैंने बना दिया वन एस ऑर्बिटल हाइड्रोजन का, जिसमें एक इलेक्ट्रॉन भी है। अब फ्लोरीन का वन एस तो हमने लिखना नहीं, वो लोएस्ट एनर्जी पे था, उसको ना लिखें क्योंकि वो वैलेंस शेल में नहीं आता। फिर उसके बाद आना है उसका टू एस, ऑलराइट। तो यहाँ पे इसका मैं फ्लोरीन का बना लेता हूँ टू एस, तो यहाँ पे ये वाला किसका है, टू एस फ्लोरीन का। अब इसमें इलेक्ट्रॉन कितने हैं, यस दो हैं। अब ये दो का जो एनर्जी गैप है ना वो बहुत ज़्यादा होता है, यानी जो हमारा टू एस एटॉमिक ऑर्बिटल है और ये वन एस, इनका आपस में एनर्जी गैप ज़्यादा है, तो लिहाजा ये ओवरलैप नहीं करते, तो ये खुद ही सिग्मा फॉर्मेशन कर देता है टू एस जो होता है, तो ये एनर्जी में इससे ज़्यादा नहीं बनेगा। तो यहाँ पे ही इसके बिल्कुल जितनी एनर्जी टू एस की उतनी एनर्जी सिग्मा टू एस की होगी, तो यहाँ पे क्या फॉर्म हो जाएगा, सिग्मा टू एस, और इसमें कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, यही दो। इसको हम बोलते हैं नॉन बॉन्डिंग, मैं लिख देता हूँ, this is non bonding molecular orbital. ठीक है जी, नॉन बॉन्डिंग, जैसे कि हम, मैंने एडवांस लेवल पे एल एफ टी पढ़ाई हुई है, ठीक है जी, जो लिगेंड फील्ड थ्योरी है, जिसको हम MOT थ्योरी भी कहते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में, तो उसमें इस तरह की चीज़ें बार बार आती रहती हैं। तो ये पहली दफ़ा ऐसे हुआ है कि हमने नॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को भी बनाया यहाँ पे। ठीक, अब, अब इसके बाद हमारे पास तीन डी जनरेट, यानी ये भी मैंने एक्सप्लेन कर दिया ये वाला। अब तीन डी जनरेट हैं, एक दो तीन। अब इन तीनों में से जो सिमेट्री मैच करती है वो टू पी जी की है, जो ओवरलैप करता है आके वन एस ऑफ हाइड्रोजन के साथ। तो लेकिन फिर भी इनकी एनर्जी अभी भी थोड़ी सी कम रहती है वन एस से, लेकिन करीबन मैच करती है टू पी जी के साथ ओवरलैप करने के लिए। तो यहाँ बना लेते हैं हम फ्लोरीन के एक दो और ये तीन।
अब इनके नाम क्या है देखें, एक का नाम है हमारे पास टू पी वाई, अ, एक्स, एक टू पी वाई है और एक टू पी जी है। इनमें से जो बेटर ओवरलैपिंग होगी वो ज़ाहिर बात है जी के साथ होगी। तो यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे दो और यहाँ पे एक। तो ओवरलैपिंग तो सिर्फ एक ही की होनी है ना, तो ए, फिर जो बॉन्ड बनना है वो वन एस और टू पी जी के दरमियान बनना है। तो ये लोअर एनर्जी में जाके बनेगा, अपने, अ, जो एटॉमिक ऑर्बिटल्स हैं उनसे भी कम एनर्जी पे बनेगा। तो ये मेरे पास बन गया इसका ये वाला। इसको हम बोलेंगे, ये जो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है that is called sigma S P. दोबारा सुन लें, ये फ्लोरीन का जो टू पी जी है और जो हाइड्रोजन का वन एस है, ये आपस में किए ओवरलैप। इनकी ओवरलैपिंग से हमारे पास जो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना है वो बना है सिग्मा एस पी, क्योंकि ये पी था और ये एस था, तो सिग्मा एस पी। इलेक्ट्रॉन कितने होंगे उस पर बाद में आते हैं। ये जो, अच्छा पहले इनका एंटी बॉन्डिंग भी बना लेते हैं। एंटी बॉन्डिंग इसे हायर एनर्जी पे यहाँ पे चला जाएगा ये, तो इसका नाम क्या होगा, डेफिनेटली सिग्मा स्टार एस पी। ठीक, अब ये जो दो बच गए हैं ये इसी तरह नॉन बॉन्डिंग रह जाएंगे जैसे पहले हमने बनाए। तो एक और दो, ये दोनों ही क्या रहे, नॉन बॉन्डिंग। तो ये, ये नॉन बॉन्डिंग में होंगे, तो बस आप इनको नॉन बॉन्डिंग ही लिख दो, काफ़ी है। तो ये जो नॉन बॉन्डिंग है टू पी एक्स और टू पी वाई, इनमें भी दो दो इलेक्ट्रॉन है, यानी इसको हम कहते हैं लोन पेयर। अगर हम देखें ना एच एफ का मॉलिक्यूल बनाएं तो यूं देखो, तो फ्लोरीन के ऊपर ना तीन लोन पेयर्स पड़े होते हैं यूं ऐसे, और एक बॉन्ड बना होता है हाइड्रोजन के साथ। अगर और इसको क्लियरली करके बनाएं तो ये देखें, तो बॉन्ड बनाने के लिए एक बॉन्ड पेयर चाहिए होता है। तो हाइड्रोजन और फ्लोरीन के दरमियान ये बॉन्ड पेयर बेसिकली ये वाला है, अ, ये वाला यहाँ पे आप बनाएंगे, देखें ए ये वाला, ये जो एक एस में एक इलेक्ट्रॉन है वो और टू पी जी में जो एक इलेक्ट्रॉन है, ये आपस में मिलकर बॉन्ड पेयर बना रहे हैं, जिसको मैं सिग्मा एस पी बोल रहा हूँ। ये सिग्मा एस पी है, ये वाला, ये क्या है बेसिकली सिग्मा एस पी। और ये एक लोन पेयर है, ये देखो sigma two S, sigma two S, और बाकी दो लोन पेयर हैं ये वाले नॉन बॉन्डिंग, जो टू पी वाई और टू पी एक्स वाले, अ, टू पी एक्स वाले, यानी ये दो, ठीक है, ये दोनों इन्हीं के लोन पेयर्स हैं। आई रियली होप कि ये मॉलिक्यूल आपको जो है वो एच एफ वाला मॉलिक्यूल समझ आ गया होगा। अब सारा इलेक्ट्रॉन फिलिंग होगी, एंटी बॉन्डिंग में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन बचा ही नहीं। आप गिन लो, देखो एटॉमिक ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन गिन लो, दो है ना, चार छः सात और एक आठ, आठ हैं यहाँ पे। अब देखो जो एमओज हमने बनाए बॉन्डिंग या जो भी हैं यहाँ पे दो चार छः आठ, वो भी आठ पूरे हैं, तो लिहाजा ये मॉलिक्यूल हमारा एच एफ का बन चुका है। अब इस एच एफ के मॉलिक्यूल के बाद इसका मॉलिक्यूल तो हमने, अ, डायग्राम ये नहीं बना ली, इसका बॉन्ड ऑर्डर निकाल के देखते हैं। बॉन्ड ऑर्डर, तो देखो बॉन्ड ऑर्डर कितना आ जाएगा इसका। बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में हमारे पास ये तो नॉन बॉन्डिंग है, दो इलेक्ट्रॉन है, एंटी बॉन्डिंग में कोई भी नहीं है, तो two minus zero divided by two, तो इसका आंसर कितना आएगा वन। तो ये हम ऑलरेडी बता चुके हैं, HF के मॉलिक्यूल के अंदर सिग्मा, अ, सिर्फ सिंगल बॉन्ड होता है जो सिग्मा बॉन्ड होता है, और वो सिग्मा बॉन्ड सिग्मा एस पी है। अब आखिरी चीज़ है इसमें, इसका मैग्नेटिक बिहेवियर। तो अगर हम इसके मैग्नेटिक बिहेवियर को एक्सप्लेन करना चाहें तो इसका जो भी यहाँ पे देखो, ये इसका मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है और ये तो वैसे ही एम्प्टी पड़ा है एंटी बॉन्डिंग, इसमें कुछ भी नहीं है, इसमें दोनों पेयर्ड हैं, तो ये क्या होगा, yes of course that is diamagnetic. तो स्टूडेंट्स ये था हमारा लेक्चर नंबर 12 ऑन chemicalbonding. यहाँ तक जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी है ना, आ, वो होमोन्यूक्लियर diatomic molecules हों, वो hetronuclear diatomic molecules हों, सारी चार के चार लेक्चर में अब हो गई है ख़त्म। तो उम्मीद है यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आप में, आ, से किसी को इसकी ज़रूरत है उनके साथ ये ज़रूर शेयर करें, लाइक करें इसको, शेयर भी करें। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।